अगर आप चाहते हैं कि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं और आपको उसके बारे में पता चल जाए तो इस चैनल के बेल आइकन पर क्लिक करिए ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें।
WestWorld season four episode number one. इस एपिसोड का नाम है दी ऑगरीज, जिसका डिक्शनरी में मतलब है ओमन, यानी फ्यूचर में जो होने वाला है उसे प्रिडिक्ट करना या उसके बारे में भविष्यवाणी करना। एपिसोड की शुरुआत होती है एक नए कैरेक्टर से जो एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन नज़र आ रहा है, काफ़ी रईस है और इसकी बिजनेस मीटिंग होती है। साथ ही हमें पता चलता है कि ये जो पूरा इलाका है उसका मालिक है एक तरह से ये शख्स। इस जगह को, जिसका नाम है हूवर डैम, इसे विलियम ख़रीदना चाहता है। विलियम आपको याद होगा डेलोस का मालिक, जिसका पिछले सीज़न में कत्ल हो गया था, यानी कि ये विलियम नहीं है, उसकी होस्ट कॉपी है जिसे शार्लेट ने बनाया था। एंड क्रेडिट सीन याद है? अगर पिछले सीज़न की डिटेल्स आपको याद नहीं है तो लास्ट सीज़न यानी सीज़न थ्री से जुड़े जो मेरे वीडियोस हैं वो देख सकते हैं आप, ऊपर लिंक दिया हुआ है। तो विलियम का ये रोबोट वर्जन हूवर डैम को ख़रीदना चाहता है क्योंकि यहाँ पर वो सर्वर मौजूद है जिसके अंदर बहुत सारा डेलोस कंपनी से जुड़ा डेटा है। आपको याद होगा कि सात साल पहले, जिसके बारे में ये लोग बात भी कर रहे हैं, डोलोरस ने वेस्टवर्ल्ड से जुड़े बहुत सारे डेटा को कहीं दूर भेज दिया था और उसकी जो इंक्रिप्शन की है वो डोलोरस के पास ही थी और वो भी सीज़न थ्री के आखिर में मारी गई थी। यानी कि यहाँ पर डेटा तो मौजूद है मगर उसे एक्सेस करने का जो पासवर्ड है वो विलियम के पास नहीं है। अब वो उस डेटा को तो नहीं देख सकता, मगर वो सोच रहा है कि क्यों ना इस पूरी जगह को ख़रीद कर अपने पास रख लूँ और हो सकता है उस डेटा तक पहुँचने के लिए विलियम का कुछ और प्लान हो। खैर, ये जो नया कैरेक्टर है वो विलियम को इस जगह को बेचने से इनकार कर देता है और विलियम उसे धमकी देता है, कहता है कि आज तो मैं तुम्हें इस जगह को ख़रीदने के पैसे दे रहा हूँ, लेकिन अगर तुम मना कर दोगे तो कल ये जगह मेरी अपने आप हो जाएगी, मुफ्त में हो जाएगी। वो शख्स विलियम की बातों से घबराता नहीं है और वहाँ से चला जाता है। बाद में जब वो अपने घर पहुँचता है तो वहाँ पर उसे बहुत सारी मक्खियाँ नज़र आती हैं और वो इस शख्स को शायद मार देती हैं या फिर उस पर कब्ज़ा कर लेती हैं, क्योंकि ये जो शख्स है ना, यही हमें दोबारा नज़र आता है। और पहले तो मुझे लगा था कि क्या इस शख्स को मार दिया गया है और इसका रोबोट वर्जन यहाँ पर आया है, बट ऐसा नहीं है, हमें आगे पता चलता है क्योंकि ये पहले अपने साथियों को यानी अपने जो बिजनेस पार्टनर्स हैं उन्हें मारता है और बाद में विलियम के पास जाता है और विलियम इसे आदेश देता है कि तुम अपने आप को मार लो। तो ये जो शख्स है, इस इंसान को विलियम ने कंट्रोल किया हुआ था। तो इंसानों को भी किस तरह से कंट्रोल किया जा सकता है वेस्टवर्ल्ड में, इस सीज़न में ये बात हमें पता चल रही है। पहुंचते हैं एक दूसरे इलाके में। ये एक शहर है जहां पर क्रिस्टीना नाम की एक लड़की से हमें मिलाया जाता है जो दिखने में तो डोलोरस एबरनाथी की तरह है।
मगर इसका कैरेक्टर कुछ अलग है। ये एक कंपनी में काम करती है जिसका नाम है ओलंपियाड एंटरटेनमेंट और ये एक राइटर है। वो वीडियो गेम्स के लिए नॉन प्लेयर कैरेक्टर्स लिखती है। इन्हें एनपीसीज कहा जाता है और किसी वीडियो गेम में इन कैरेक्टर्स के साथ गेमर खुद नहीं खेलता। क्रिस्टीना अपने ऑफिस में बैठकर अपना काम कर रही होती है। वो एक कहानी लिख रही होती है और इस कहानी को देखकर हमें थोड़ा-थोड़ा लगेगा कि शायद वो डोलोरस के कैरेक्टर को, उसकी कहानी को एक तरह से यहाँ पर उतार रही है। तभी वहाँ पर उसका बॉस आता है और उससे कहता है कि भाई तुम अपने काम में बहुत अच्छा नहीं कर रही हो और हमें वायलेंस से जुड़ी स्टोरीज़ चाहिए, डार्क स्टोरीज़ चाहिए और तुम हैप्पी एंडिंग्स वाली कहानियाँ लिखना चाहती हो और ये नहीं चलेगा। वो एक तरह से क्रिस्टीना को वार्निंग देता है कि अपने लिखने का स्टाइल चेंज कर लो वरना तुम्हें जॉब से निकाल देंगे। क्रिस्टीना की ज़िंदगी को फॉलो करते हुए आपको ये पता चलेगा कि एक शख्स उसे फ़ोन करके या मैसेजेस करके परेशान कर रहा है और उससे कह रहा है कि तुम मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर रही हो। क्रिस्टीना थोड़ी हैरान है और वो कह रही है कि मेरा तुमसे कोई लेना देना नहीं है, मैं तुम्हें नहीं जानती और मुझे कॉल करना बंद कर दो। इसके बाद हम मेव को देखते हैं जो किसी गांव के इलाके में अकेले रह रही है। यहाँ पर बहुत बर्फ़ है, ठंड है और मेव अपने पास्ट में जाकर मेमोरीज़ को जी रही है। अचानक से वो एक ऐसे मोमेंट पर पहुंचती है जब उसकी मेमोरीज़ का शायद उस पर कंट्रोल नहीं रहता और कुछ इलेक्ट्रिकल सा होता है और पूरे गांव की इलेक्ट्रिसिटी ही चली जाती है और ये सब कुछ मेव की वजह से हुआ है। अगले दिन मेव पास की एक दुकान पर जाती है और यहाँ पर मौजूद शख्स उसे बताता है कि कुछ लोग तुम्हें ढूंढ रहे थे और वो तुम्हारे कैबिन की तरफ गए हैं। मेव को ख़तरे का अंदाज़ा हो जाता है और वो लड़ाई के लिए तैयार है। वो वापस अपने कैबिन की तरफ जाती है और देखती है कि यहाँ पर बहुत सारे हथियारबंद लोग मौजूद हैं जो उसी को पकड़ने के लिए आए हैं। मेव इन लोगों को आसानी से अपने जाल में फंसा लेती है और इनका खात्मा कर देती है। कई सारे होस्ट मारे जाते हैं। हमें ये बात ऐसे पता चलती है कि ये होस्ट हैं क्योंकि इनका जो लीडर है वो भी एक होस्ट ही है और इसे हम वेस्टवर्ल्ड में देख चुके हैं। मेव को अंदाज़ा हो जाता है कि विलियम यानी डेलोस का मालिक उसे ढूंढ रहा है और उसी ने इन होस्ट्स को यहाँ पर भेजा था। वो यहाँ पर मौजूद अपने कैबिन में आग लगा देती है और फिर यहाँ से कहीं और चली जाती है। दोबारा से क्रिस्टीना को दिखाया जाता है। हम उसकी रूममेट माया से मिलते हैं और उसकी बातचीत से ऐसा लगता है कि वो एक अलग ही शो में है। जैसे रोमांटिक कॉमेडीज़ में होता है ना कि एक फ्रेंड होती है और वो लगातार कहती रहती है कि अरे तुम्हारी लव लाइफ तो बहुत ख़राब है और तुम्हें बाहर जाना चाहिए, एंजॉय करना चाहिए। तो उसका टिपिकल वैसा ही कैरेक्टर है माया का। वो क्रिस्टीना को बाहर जाने के लिए और अपनी ज़िंदगी जीने के लिए इनकरेज करती है। खैर क्रिस्टीना माया के कहने पर एक ब्लाइंड डेट पर जाती है जो अच्छी नहीं गुजरती, क्योंकि जो शख्स यहाँ उससे मिलने आया होता है उसकी जॉब को लेके उल्टी सीधी बातें कहने लगता है और जाहिर सी बात है क्रिस्टीना का मूड ऑफ हो जाता है। साथ ही जब वो वापस आ रही होती है अपने घर की तरफ तो एक शख्स उससे टकराता है जिसका नाम है पीटर। ये वही है जो क्रिस्टीना को बार बार मैसेजेस और कॉल करके परेशान कर रहा था और उसे अपनी ज़िंदगी ख़राब करने के लिए ज़िम्मेदार ठहरा रहा था। क्रिस्टीना फिर से उसे कहती है कि मैंने तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ा, मुझे जाने दो। और पीटर एक तरह से उसे मारने की कोशिश करता है, एक हथियार निकाल कर उसकी गर्दन पर रख देता है। तभी यहाँ पर एक अनजान शख्स आता है और वो पीटर को दबोच लेता है। क्रिस्टीना बचकर वहाँ से दूसरी तरफ जाती है, मगर ऐसा लगता है कि बेहोश हो गई है, क्योंकि वो पहले तो ये देखती है कि ये जो अनजान शख्स था जिसे वो जानती नहीं है वो पीटर को मार रहा है, लेकिन जब दोबारा क्रिस्टीना की आंखें खुलती है तो वो देखती है कि उस जगह पर कोई नहीं है। तो ये जो सीन है इसने मुझे थोड़ा सा कंफ्यूज किया था कि क्या क्रिस्टीना बीच में बेहोश हो गई थी और दोबारा आँख खुली तो सामने कोई नहीं था, या फिर ये जो पूरा सीन है ये उसकी मेमोरी में हुआ, क्योंकि वेस्टवर्ल्ड देखते वक्त ऐसा बहुत होता है ना कि आप देख रहे होते हैं और बाद में पता चलता है कि कुछ और ही हो रहा था, जो आपने समझा वो कुछ और ही था। तो खैर इस सीन को लेके मैं कंफ्यूज हूँ, अगर आपके पास कोई आइडिया है या आप जानते हैं कोई थ्योरी है तो आप मेरे साथ ज़रूर शेयर करिए। आगे बढ़ते हैं। अगली सुबह होती है, क्रिस्टीना फिर से अपना दिन शुरू करती है और इस बार पीटर उसे दिन दहाड़े टकराता है और कहता है कि मैं अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर रहा हूँ। उसे कॉल करता है और सामने जो एक बिल्डिंग मौजूद होती है उसकी छत पर वो खड़ा होता है उस वक्त और वहाँ से कूद जाता है और उसकी आंखों के सामने अपना दम तोड़ देता है। वो बार बार क्रिस्टीना को कह रहा था कि तुमने मेरी कहानी लिखी है और इसे बदलो। तो क्रिस्टीना जो नॉन प्लेयर कैरेक्टर्स की कहानी लिख रही है उनसे किस तरह से इस दुनिया में मौजूद लोग अफेक्ट हो रहे हैं ये अभी तक क्लियर नहीं है। बट ये जो पूरा एंगल है पीटर की डेथ वाला ये थोड़ा इंटरेस्टिंग है। वैसे आपको ये भी याद होगा कि जो डोलोरस के पिता थे उनका नाम था पीटर एबरनाथी। तो जो क्रिस्टीना है वो भी जो कैरेक्टर्स लिख रही है उनका नाम भी डोलोरस की ज़िंदगी से जुड़े लोगों से कनेक्टेड है। मिलते हैं केलेब से। ये कैरेक्टर पिछले सीज़न में ही इंट्रोड्यूस हुआ था और पिछले सीज़न की जो कहानी है वो लगभग सात साल पहले की है इस सीज़न के हिसाब से। और वो जो रेवोल्यूशन हुआ था बॉट्स और इंसानों के बीच वो ख़त्म हो चुका है और इंसान अब आज़ाद हैं, उन्हें कोई मशीन कंट्रोल नहीं कर रही है। लेकिन केलब को देखकर आपको लगेगा कि उसकी ज़िंदगी कुछ कुछ वैसी ही है जैसे पहले थी। वो अभी भी एक कंस्ट्रक्शन वर्कर की तरह ही काम कर रहा है। फ़र्क बस इतना है कि पहले उसकी बगल में एक रोबोट बैठा करता था और अब एक इंसान है जिससे वो बातें करता है काम करने के दौरान। इस इंसान का कहना है कि तुम्हारी ज़िंदगी बदली है रेवोल्यूशन से या वैसी ही है। केलब सोच में पड़ जाता है। खैर, जो चेंज आया है उसकी लाइफ में वो हमें दिखता है कि उसकी शादी हो चुकी है, उसकी एक बेटी भी है जिसका नाम है फ्रैंकी। और पहले केलब बिल्कुल अकेला था तो उसकी जो पर्सनल लाइफ है वो तो इम्प्रूव डेफिनेटली हुई है।
वो अपनी बच्ची के साथ काफ़ी टाइम स्पेंड करता है, उसके साथ खेलता है और जो उसकी वाइफ है वो थोड़ा सा परेशान है इस बात को लेकर कि जो इनकी बच्ची है वो वायलेंस की तरफ थोड़ा सा झुकाव है उसका और उसे डर है कि कहीं केलब का जो पास्ट है, उसका जो पीटीएसडी है, जो वायलेंस उसके पास्ट में रही है, उसका असर इनकी बच्ची पर ना हो जाए। वो केलब से बार बार इस बारे में बात करती है कि जो फ्यूचर है वो हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए और तुम्हें अपने पास्ट से जुड़ी जो प्रॉब्लम्स हैं उन्हें सुलझाना चाहिए, किसी डॉक्टर के पास जाना चाहिए, व्हाटएवर, शायद ऐसा ही कुछ कहना चाह रही है वो कि अपने दिमाग का इलाज कराओ और इस पीटीएसडी से डील करो। खैर, उसी रात केलब और उसकी बेटी पर अटैक होता है। ये अटैक करने वाला शख्स भी एक होस्ट है, इसे भी हम पहले सीजन्स में देख चुके हैं, लेकिन ये जो अटैक करने वाला होस्ट है उसका काम बहुत आसानी से तमाम हो जाता है क्योंकि यहाँ पर मेव पहुँच चुकी है और वो केलब और फ्रैंकी को बचा लेती है। केलब को एहसास होता है कि शायद दोबारा से जंग की शुरुआत हो गई है और ये जो होस्ट हैं ये मुझे जीने नहीं देंगे क्योंकि इन्हें जो भेजने वाला शख्स है वो है विलियम, और उसने अगर तय कर लिया है कि उसे केलब और उसकी फैमिली को निशाना बनाना है या मेव को पकड़ना है तो वो आखिरी दम तक ये करता रहेगा और बेसिकली आखिरी दम जो है उसका वो ख़त्म ही नहीं होगा क्योंकि वो इंसान है ही नहीं, रोबोट है। और इस बात को फ़िलहाल मेव और केलब ये लोग नहीं जानते हैं। केलब अपनी फैमिली को छोड़कर मेव के साथ इस जंग पर निकल जाता है। वो विलियम से जुड़े कुछ लोगों को पकड़ने वाले हैं, ट्रैक डाउन करने वाले हैं। आपको याद होगा कि पिछले सीज़न का जो सबसे बड़ा विलन था वो एक्चुअली एक मशीन थी और उसी मशीन ने प्रिडिक्ट किया था कि केलब एक फैमिली लाइफ के लिए एप्ट नहीं है, सही नहीं है, तो उसकी शादी नहीं होनी चाहिए, बच्चे नहीं होने चाहिए। उस मशीन के ख़त्म होने के बाद केलब ने शादी भी की, बच्चे भी हुआ उसकी ज़िंदगी में, लेकिन अब वो इस फैमिली को छोड़कर जा रहा है। तो क्या उस मशीन का ये कहना सही नहीं था कि केलब के लिए परिवार सही नहीं है? दोबारा चलते हैं क्रिस्टीना के पास। वो एक नई कहानी पर काम कर रही है। तभी उसे कुछ आवाज़ आती है और वो अपने घर के पीछे फायर एस्केप में जाती है। वहाँ पर एक पौधा टूटा पड़ा है और साथ ही वहाँ पर एक निशान भी बना हुआ है। क्रिस्टीना को एहसास होता है कि उसका अभी भी कोई पीछा कर रहा है, लेकिन जो निशान यहाँ बना है वो क्या है? मेज़। वही मेज़ जिसे हम वेस्टवर्ल्ड में पहले कई बार देख चुके हैं। इसी मेज़ ने, इसी सिंबल ने डोलोरस को उस पॉइंट तक पहुंचाया था जहां उसे इस बात का एहसास हुआ था कि वो एक इंसान नहीं है, रोबोट है। यानी उसके दिमाग के सारे ताले खोल दिए थे और उसे सच दिखा दिया था। अभी यही सिंबल क्रिस्टीना के दरवाजे पर क्या कर रहा है, आई I mean mean उसकी खिड़की पर क्या कर रहा है और इसे बनाने वाला कौन है? नीचे जब हम सड़क पर जाते हैं तो वहाँ हमें नज़र आता है टेडी।
टेडी तो मर चुका था, तो फिर ये कौन है? रोबोट्स मरते कहाँ हैं? तो फिर टेडी की एंट्री दोबारा हो चुकी है और इस निशान को बनाने वाला भी शायद यही होस्ट है, जिसके बारे में हमें आगे पता चलेगा शायद नेक्स्ट एपिसोड में। जैसा भी होगा वेस्टवर्ल्ड में आगे मैं वीडियोस बनाती रहूंगी और आपके दिमाग में कोई सवाल है तो मुझसे कमेंट्स के ज़रिए पूछिए, जवाब देने की कोशिश करूंगी। बाय।
Watch Roz को सपोर्ट करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को यूज़ करें। आप जब भी online shopping करें मेरे दिए गए लिंक के ज़रिए शॉपिंग साइट पर जाएं। आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, बस अमेजॉन की वेबसाइट या ऐप को डायरेक्टली ना खोलें, मेरे दिए गए लिंक के ज़रिए ओपन करें। इस लिंक के थ्रू आप जब भी शॉपिंग करेंगे तो उससे मुझे कमीशन मिलेगा। आपके सपोर्ट से मैं अपने चैनल के लिए फुल टाइम काम कर सकूंगी और दूसरा काम नहीं करना पड़ेगा, जिसका मतलब ये हुआ ज़्यादा वीडियोस।
एक मिनट, एक मिनट, अभी कहाँ जा रहे हैं? अभी इस वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और अगर मन में कुछ विचार आए हैं तो वो भी कमेंट के ज़रिए बताने हैं।